इस वीडियो के अंदर जो मैं आज सिखाने वाला हूँ उसका मैं थोड़ा सा इंट्रो दे दूँ ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो, अगर आपको वो लफ्ज़ सारे पहले से पता हो। तो जो भाई नए आते हैं मलेशिया के अंदर या फिर जिनको भाषा नहीं आती मलेशिया की, अगर उनको कोई प्रॉब्लम आ जाती है जिसकी वजह से उनको डॉक्टर के पास जाना पड़े तो वो नहीं जाते, इसी डर से कि उनको भाषा नहीं आती, अपनी प्रॉब्लम कैसे उनको बताएंगे। तो इसी वजह से मैंने ये वीडियो बनाने का सोचा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मान लो कि आपको कोई ना कोई प्रॉब्लम आ गई है जिस वजह से आपको डॉक्टर के पास जाना पड़ा, तो आपका पहला काम ये होगा आपके पास फोटो कॉपी पासपोर्ट की होनी चाहिए। 2023 से पहले चल जाता था पर लेकिन अब नहीं, अब आपके पास डॉक्यूमेंट्स पूरे होने चाहिए। पहले ये चल जाता था कि आपके पास पासपोर्ट कॉपी है पर लेकिन वो फ़ोन के अंदर है, पर अब नहीं ऐसा चलता। आप ये ध्यान में रखना कि जब भी जाओ आपके हाथ में पासपोर्ट की कॉपी होनी ही चाहिए। तो आप जब भी जाते हो डॉक्टर के पास, आप डायरेक्टली तो नहीं मिल सकते, आपको पहले नर्स से मिलना पड़ेगा जो आपका जो डिटेल होगी वो लेगी, आपसे बात करेगी, आपसे पूछेगी आपको प्रॉब्लम क्या है, क्यों मिलना है डॉक्टर को, और आपका नाम क्या है, आपकी फ़ोटो कॉपी कहाँ है, वो ये सब कुछ आपसे पूछेगी। आपका जब ये सब कुछ रजिस्टर हो गया तब आपकी बारी आएगी नंबर बाय नंबर, ठीक है। आपका नाम वगैरह रजिस्टर होने के बाद आपको थोड़ी देर वेट करने के लिए बोला जाएगा अगर पेशेंट ज़्यादा हुए तो। अगर आपकी बारी आ जाती है तो आपको डॉक्टर पहला सवाल यही करेगा, साके अपा, साकेट अपा। साके का मतलब होता है दर्द या पेन, और अपा का मतलब क्या, आपको क्या प्रॉब्लम है या फिर आपको क्या दर्द है। अब आपने डॉक्टर के साथ अपनी प्रॉब्लम शेयर करनी है, जो भी आपको चोट वगैरह लगी। अगर मान लो आपको चोट लगी है, वो हाथ वगैरह कुछ भी सूज गया है, यहाँ पर सूजन को बोला जाता है बंका, बंका, ठीक है। अगर आपको बॉडी पार्ट के नेम नहीं पता है यहाँ पर मलेशिया में क्या बोला जाता है, तो आप ये वाली मेरी वीडियो देख सकते हैं, मैंने यहाँ पर हर एक बॉडी पार्ट का नाम बताया हुआ है। अगर आपको चोट ऐसी लगी है जिसकी वजह से आपका माथ छिल गया हो, या फिर आपके चाकू लगा है या कोई तीखी चीज़ लगी है जिसकी वजह से आपके कट लग गया हो, तो यहाँ पर बोला जाता है लुक्का। अगर माथ छिल गया हो या फिर कट लग गया, दोनों को लुक्का ही बोला जाता है, ठीक है। अगर आपको बॉडी पार्ट का नाम पता है तो आप ये भी बोल सकते हो, हाँ ये मेरा हाथ लुक्का हो गया है, ऐसे हो गया है, ठीक है। अगर डॉक्टर ऐसे पूछता है अपा किन्ना, इसका मतलब हो गया क्या लगा आपको, ठीक है। जैसे अगर चोट लगी है तो वो ऐसे पूछेगा ही एक बार क्या लगा है आपको, ठीक है। तो या फिर कैसे गिरे, ठीक है। तो अगर वो ऐसे पूछेगा अपा करना, तो इसका मतलब क्या लगा आपको, तो आप बता सकते हो। अगर आपको कोई लोहे की चीज़ लगी है तो आप बता सकते हो हाँ बसी करना, ठीक है। बसी का यहाँ पर लोहे को बोला जाता है। अगर लकड़ लगी है, ठीक है, लकड़ी कोई लगी है तो आप बता सकते हो कायू, कायू यहाँ पर लकड़ी को बोला जाता है, ठीक है। तो अगर आप गिरे हो नीचे किसी जगह से, ठीक है, या फिर गिर गए हो, वैसे गिर गए हो, तो आप ऐसे बोल सकते हो साया जातो, ठीक है, साया जातो। ऐसे और भी सवाल करेगा पर लेकिन आप इग्नोर कर देना कि जातो कहाँ से मैं गिरा हूँ। जातो का मतलब होता है गिरना, ठीक है। कोई भी चीज़ अगर जातो है, इन्हीं जातो ला, ठीक है, ये गिर गया है, ऐसे बोलते हैं। अगर आप डॉक्टर को बताते हो कि मेरे को बुखार है, तो वो तो आपको सब कुछ पूछेगा। तो इसमें क्या क्या आता है, अगर आपको बुखार है तो आपने सिर्फ यही बोलना है साया दमम। दमम यहाँ पर बोला जाता है बुखार को। अगर आपका सिर्फ सर दर्द कर रहा है, ठीक है, तो आपने सिर्फ इतना कहना है साया साकेत कपाला, ठीक है। साकेत मतलब पेन या दर्द, और कपाला यहाँ पर बोला जाता है सर को, ठीक है। दिमाग को नहीं बोला जाता, सिर्फ सर को बोला जाता है, दिमाग को यहाँ पर ओता बोला जाता है। अब आपको डॉक्टर ये बोलेगा कि कितने दिन से आपको बुखार है, तो वो इस तरह से बोलेगा सुडा ब्रपा हरी दमम, सुडा ब्रपा हरी दमम। ब्रपा मतलब कितना या कितने, ठीक है। हरी का मतलब होता है दिन, ठीक है। और दमम आपको पता लग गया। और सुडा मैंने काफ़ी बार कराया, कब लगता है, कितने दिन हो गए, ठीक है, हो गए जब भी हो गया या हो गए, सुडा वहाँ पर लगता है। आपको कितने दिन हो गए, ये आपको दमम है। अगर आप उन्हें बताना है कि मेरे को दो दिन हो गए, तीन दिन हो गए, अगर आपने मेरी ये फर्स्ट वाली वीडियो यूट्यूब पे देखी है, उसमें मैंने एक से लेके दो सौ तक गिनती सिखाई है, तो आपको पता होगा। तो आप ये बता सकते हो सुडा दुआ हरी दमम, ठीक है। सुडा दुआ हरी डॉक्टर इतना भी कह सकते हो, या फिर सुडा दुआ हरी दमम, मतलब कि मेरे को दो दिन हो गए बुखार हो गया है। अगर तीन दिन हो गए तो आपको पता है टीका किसको बोलते हैं, empat किसको बोलते हैं, empat चार को बोलते हैं, ठीक है। अब आपको वो नॉर्मल सी जो कॉमन होते हैं ना, हमें प्रॉब्लम आती है, खांसी हो गया, ठीक है, नज़ला हो गया, तो वो कैसे पूछेगा, वो सिर्फ इतना ही बोलेगा अडा कता, अडा ता मतलब है या नहीं, ठीक है। तो वो आगे क्या लगाएगा, बातो अडा ता। बातों का मतलब होता है खांसी, ठीक है, खांसी को यहाँ पर बातों बोला जाता है। वो पीछे लगाएगा अडा ता, मतलब वो नॉर दमम के साथ ये नॉर्मली हमें हो जाता है सब कुछ, खांसी भी हो जाता है, नज़ली भी हो जाता है, ठीक है। तो ये सब कुछ वो पूछेगा। तो अगर आपको नज़ला हुआ है तो वो साथ में ये भी बोलेगा सलेसमा, ठीक है, सलेसमा अडता, मतलब आपको नज़ला है, ठीक है, जुकाम जिसको बोलते हैं, कोल्ड हो गया। तो या फिर वो पूछेगा तक्का साकेता, ठीक है। तक्का यहाँ पर बोला जाता है जो हमारा जो गले के अंदर नहीं होता है, ठीक है, कंठ होता है, इसको यहाँ पर तक्का बोला जाता है, ठीक है। अगर ये साकेट है, ये भी वो पूछेगा, आप बता सकते हो ताडा ताडा है तो बोल देना अड्डा, अगर नहीं है तो बोल देना ता या फिर तडा, ठीक है। तो अगर वो पूछेगा आपसे कि आपको दस्त आते हैं या फिर दस्त लगे हैं, तो वो ऐसे भी पूछेगा चीरे पीरे। चीरे पीरे जो होता है ये होता है जैसे जब भी हम कुछ गलत खा लेते हैं तो हमें टॉयलेट में बार बार जाना पड़ता है, तो वो हो जाता है हमें चीरे पीरे, मतलब दस्त लग गए। अगर वह पूछता है मुंता अड्डाता, मुंता अड्डाता मतलब कि आपको उल्टी आती है, ठीक है, उल्टी आई है या आती है, ठीक है, मुंता यहाँ पर उल्टी को बोला जाता है। अगर वो पूछता है आपको चक्कर आ रहे हैं, आपको चक्कर आते हैं या नहीं, ठीक है, वो बोलेगा पीतम अड्डाता, पीतम अड्डाता, ठीक है, मतलब कि आपको चक्कर आ रहे हैं, ठीक है। पीतम वैसे बोला जाता है जैसे जब भी हमें एकदम से अंधेरा हो जाता है ना आंखें आंखों के आगे, तो यहाँ पर वो पीतम बोला जाता है। अगर वो बेहोश होके बंदा गिर जाता है तो यहाँ पर बोला जाता है पेंगसन, पेंगसन, ये ध्यान में रखना।
तो अगर आपको ये सब है तो आप बोल देना आडा, अगर नहीं है तो बोल देना ताडा। तो डॉक्टर आपको चेक करने के टाइम पे वो एक कान में टूटी सी लगा लेते हैं ना, तो बाद में वो एक पेन सा लगाते हैं हमारे, ठीक है। तो वो हमें कहते हैं अपनी सांस खींचो और छोड़ो। तो सांस खींचो और छोड़ो को कैसे बोलते हैं वो? वो कहेगा तारे नफस। तारे मतलब खींचो और नफस का मतलब होता है सांस, ठीक है। अगर वो कहेगा छोड़ो तो वो कहेगा लपस्कन नफस, लपस्कन नफस। अगर वो डॉक्टर बोलता है कि अपना मुंह खोलो तो मुंह ऐसे बोलेगा बुक्का मुलुट। बुक्का का मतलब खोलना या खोलो, तो मुलुट का मतलब मुंह, ठीक है, अपना मुंह खोलो। अगर आपको ये सब कुछ आ रहा है, जैसे आ, अभी लग रहा है कि मेरे को बुखार आने वाला है या फिर हो गया है, ठीक है, या फिर अभी आपको बुखार है, तो आपने ऐसे ही बताना है सब कुछ। जैसे वो पूछेगा आपको क्या प्रॉब्लम है तो आपने ऐसे ही बताना है कि साया रासा, साया रासा मतलब मुझे लग रहा है कि मेरे को बुखार है। साया रासा साया दमम, साया रासा साया दमम। साया आपको पता ही है, ठीक है, और दमम मैंने करा दिया। तो आपको अभी लग रहा है कि मेरे को बुखार है, ठीक है, या फिर आपको अभी बुखार है तो आपने बोलना है साया तंगा दमम, साया तंगा दमम, ठीक है, इतना बोल देना है उसको। अगर खुदा ना खास्ता ऐसा किसी भाई के साथ हो जाए, जैसे कि बड़ी कोई दुर्घटना हो जाती है, जैसे कि टांग टूट जाती है, हाथ टूट जाता है, कुछ उंगली वगैरह टूट जाती है, ठीक है, हड्डी टूट जाती है, तो वो कैसे बताना है, ठीक है, तो वो आपने बोलना है तुलंग पाता। तुलंग यहाँ पर बोला जाता है हड्डी को, ठीक है, और पाता बोला जाता है टूट जाने को। कोई भी सख्त चीज़ होती है ना जो टूट जाती है तो उसको बोलते हैं पाता, ठीक है। सिर्फ सख्त चीज़ हो वो टूट जाए तो यहाँ पर बोला जाता है पाता, पाता टूटने को बोला जाता है। अगर आपको नहीं पता है अंगों के नाम तो मैंने आपको पहले भी बताया था कि ये वाली वीडियो देख लेना, आपको अंगों के नाम पता चल जाएगा। काकी किसको बोलते हैं, जैसे टांग को क्या बोलते हैं, घुटने को क्या बोलते हैं, नाक को क्या बोलते हैं। सो आपको आसानी होगी उनको बताने में, मेरा हाथ पाता हो गया या कुछ भी जो भी है, ठीक है। अब बात करते हैं छोटे-मोटे जो लफ्ज़ है वो भी आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, खास करके नए बंदों के लिए। जंकितान, जंकितान यहाँ पर बोला जाता है जैसे कोई भी इन्फेक्शन किसी भी चीज़ की वजह से हो जाती है, इन्फेक्शन को जंकितन बोला जाता है, वैसे जंकित भी बोला जाता है। पसाकेट, पसाकेट यहाँ पर मरीज़ को बोला जाता है, जब भी कोई मरीज़ हो जाता है तो उसको यहाँ पर पसाकेट बोला जाता है। और टेम्परेचर, टेम्परेचर जैसे हमारा हाई हो जाता है, लो हो जाता है, तो यहाँ पर बोला जाता है साहू, साहू, साहू मतलब टेम्परेचर। अगर आपके चोट लग जाती है तो वो अपने जैसे टंके लगवाने हैं तो यहाँ पर जो टंके होते हैं सीने को, ठीक है, सीने को यहाँ पर अगर कपड़ा भी हो तो वो भी यहाँ पर सिर्फ यही बोला जाता है जाहिद, जाहिद, ठीक है। वैसे नॉर्मली अगर ये लोग शॉर्ट में बात करें तो सुरा जाएगा, ठीक है, इतना बोलते हैं, मतलब कि तूने सी लिया है उसको, ठीक है। अगर मैं किसी से पूछता हूँ तूने अपना कपड़ा सी लिया या फिर वो टंके वो लगा लिए, ठीक है, तो मैं ऐसे पूछूंगा अबंग दा बाजू जाहिदा, ठीक है, मतलब आपने अपना बाजू, बाजू यहाँ पर कपड़े को बोला जाता है, आपने वो सी लिया, अबंग दा बाजू जाहिदा, ठीक है।
वैसे जाहिद बोला जाता है, ठीक है। अगर आपको डॉक्टर या कोई भी और या कहीं और केस में भी आपको मेडिसिन लेनी है, यहाँ पर मेडिसिन कोई भी हो तो यहाँ पर सिर्फ मेडिसिन को बोला जाता है उबट। जैसे हम बोलते हैं ना गोली हो गया या फिर कोई भी मेडिसिन बोल देते हैं, तो यहाँ पर बोला जाता है उबट, ठीक है। मान लो कि आपका साके जैसे कपाला हो रहा है, जैसे सर दर्द हो रहा है, तो आपने पूछना है साके कपाला उबट आडा था, ठीक है, मतलब कि सर दर्द की गोली है या नहीं, साके कपाला उबट आडा था। या अगर आप मेडिकल पे भी जाते हो तो वहाँ से आपने कोई दवाई लेनी है, ठीक है, जैसे किसी भी आपको पता है सबका नाम का, आपका खांसी का पता लग गया किसका, ठीक है, तो आपने वही आपने मेडिसिन लेनी है तो आपने ऐसे पूछ लेना है, ठीक है, बातो उबट आडा था, ठीक है, बातो उबट आडा था। उबट का मतलब मेडिसिन और आडा था आपको पता है या नहीं, या फिर मेरे को चाहिए, ठीक है, सही मौ बातो उबट, ठीक है, इतना बोल देना है, या साया आडा बातो, ठीक है, मुझे खांसी है, तो वो समझ आएंगे। तो ये थी आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपको बेहद कुछ सीखने को मिला होगा। Thank you for watch video और क्रेडिट प्लीज़ दे दिया करो, छोटा सा लाइक होता है और एक सब्सक्राइब का बटन होता है, बस इसको आपको दबाने में कोई चार्ज नहीं लगता, प्लीज़ इतना तो करना आपका बनता ही है।